Hello friends, welcome to Tech Physics. तो आज हम करेंगे NEET Physics 2019 का क्वेश्चन एंड ये दूसरा क्वेश्चन है। तो शुरू करते हैं। हमारा क्वेश्चन है, in an experiment the percentage of error occurred in the measurement of physical quantities A, B, C and D are 1%, 2%, 3% and 4% respectively. Then the maximum percentage of error in the measurement of x, where x is equals to a square into b raised to half divided by c raised to 1 by 3 into d cube will be. तो ये क्वेश्चन NEET 2019 का है। हमें परसेंटेज एरर दे दिया गया है ए का, बी का और सी का और डी का, जो कि एक परसेंट, दो परसेंट, तीन परसेंट और चार परसेंट है। और हमें ये फार्मूला दे दिया है एक्स का, और हमें निकालना है कि टोटल परसेंटेज एरर जो है एक्स में कितना होगा। पहला ऑप्शन है थ्री बाई सिक्सटीन परसेंट, दूसरा ऑप्शन है टेन परसेंट, तीसरा ऑप्शन है माइनस टेन परसेंट और चौथा ऑप्शन है सिक्सटीन परसेंट। तो चलते हैं इसके सॉल्यूशन की तरफ। हमें जो डेटा दिया है सॉल्यूशन के लिए वो है percentage error in A is one percent, A में परसेंटेज एरर वन परसेंट है, बी का जो परसेंटेज एरर है वो टू परसेंट है, सी का जो परसेंटेज एरर है वो थ्री परसेंट है और जो डी का परसेंटेज एरर है वो फोर परसेंट है। तो जब हम आगे बढ़ेंगे तो ये सारी वैल्यूज़ को फॉर्मूले में सब्सटीट्यूट करेंगे। तो हमारा फॉर्मूला जो है परसेंटेज एरर इन एक्स के लिए वो है percentage error in x is equals to two into percentage error in A and then plus half into percentage error in B. उसके बाद फिर ऐड किया हमने one by three into percentage error in C and three into percentage error in D. लेकिन ये कैसे आया, जो, जो ये वाली लाइन है वो आई है इससे। यहाँ पे हमने क्या किया है, जो ए का पावर था उसको परसेंटेज एरर ऑफ ए के साथ मल्टीप्लाई कर दिया है। फिर बाद में जो दूसरी लाइन है उसमें हम लोग ने जो बी का पावर है उसको जो परसेंटेज एरर बी का है उसके साथ मल्टीप्लाई कर दिया है। तीसरे लाइन में हमने क्या किया है, पावर ऑफ जो सी था उसको परसेंटेज एरर सी के साथ मल्टीप्लाई कर दिया और जो ये वाला लाइन है उसमें भी हमने पावर ऑफ डी को परसेंटेज एरर डी के साथ मल्टीप्लाई कर दिया। तो आगे चलते हैं, ये सब वैल्यू सब्सटीट्यूट करते हैं हम। तो परसेंटेज एरर इन एक्स हो जाएगा टू इंटू वन परसेंट, ये परसेंटेज एरर ए का है, फिर हाफ इंटू टू परसेंट ये परसेंटेज एरर बी का है, फिर one by three into three percent ये परसेंटेज एरर सी का है और थ्री इंटू फोर परसेंट जो कि परसेंटेज एरर इन डी है। अब ये वाली लाइन क्या बन जाएगी, two into one percent two percent, half into two percent one percent, one by three into three percent one percent और थ्री इंटू फोर परसेंट ये बन जाएगी ट्वेल्व परसेंट। अब ये सारी वैल्यूज हम यहाँ रख सकते हैं, तो हम ये सब वैल्यू यहाँ पे रखेंगे अब।
तो ये टू परसेंट, ये वन परसेंट, ये वन परसेंट और ये ट्वेल्व परसेंट बन जाएगा। अब इन सबको हम ऐड कर सकते हैं। हम जैसे ही इनको ऐड करेंगे तो ये बन जाएगा सिक्सटीन परसेंट जो है हमारा फाइनल आंसर। तो वापस चलते हैं अपने क्वेश्चन पे। क्वेश्चन था in an experiment the percentage of error occurred in the measurement of physical quantities A B C and D are one percent, two percent, three percent and four percent respectively. Then the maximum percentage of error in the measurement x, where x is equals to a square into b raised to half divided by c raised to 1 by 3 into d cube will be. तो A, B, C और D का परसेंटेज एरर एक परसेंट, दो परसेंट और तीन परसेंट और चार परसेंट दे दिया है और उससे हमें निकालना था। और पहला ऑप्शन था थ्री बाय सिक्सटीन परसेंट, दूसरा ऑप्शन था टेन परसेंट, तीसरा ऑप्शन था माइनस टेन परसेंट और चौथा ऑप्शन था सिक्सटीन परसेंट। तो सिक्सटीन परसेंट जो है वो है राइट ऑप्शन। तो ये रहा हमारा वीडियो जो हमने अभी ख़त्म किया सॉल्यूशन यूनिट्स एंड measurement के प्रॉब्लम का। तो अगर आपने पसंद किया तो मेरा वीडियो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल पे सब्सक्राइब करें। Thank you.